चलिए तो फिर शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं Nakoda group of industries limited को। इनकी जो करंट प्राइस चल रही है वो चल रही है फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू रुपीज़ की और बुक वैल्यू है इलेवन पॉइंट नाइन रुपीज़ की। ये जो कंपनी है 1989 में इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये जो कंपनी है बेसिकली ट्रेडिंग और tutty fruity और dry fruits के बिजनेस के में है, ये है मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग करते हैं उसकी। और उसके बाद फिर ये जो है ग्रेन्स और पल्सेस के भी बिजनेस में हैं, तो दाल वगैरह के बिजनेस में भी हैं ये। पेट्रोस्की स्कोर जो चल रहा है वो चल रहा है सिक्स का। प्रोज एंड कॉन्स में देखें तो पहले बुरी चीज़ें देख लेते हैं। तो कंपनी जो है अभी 4.71 टाइम्स चल रहा है स्टॉक इनका बुक वैल्यू से। अपनी कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो लो है, प्रमोटर होल्डिंग भी डिक्रीज हुई है लास्ट क्वार्टर में minus four point eight five percent से, और कंपनी का रिटर्न जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो भी लो है, वो है eight point eight nine percent last three year से। प्रोस की बात करें तो डेटर डेज जो अच्छी चीज़ें हैं उसमें डेटर डेज इंप्रूव हुए हैं, fifty one point nine days से कम होकर के थर्टी टू पॉइंट थ्री डेज हो गए हैं। अब यहाँ क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट्स को देखें अगर अपन तो यहाँ नेट प्रॉफिट पे देखें तो 54 लैक्स का नेगेटिव है दिसंबर 2023 में, उसके पहले 49 लैक्स का नेगेटिव था सितंबर 2023 में। तो लास्ट दो क्वार्टर इनके नेगेटिव में, उसके पहले 16 लैक्स का पॉजिटिव था। चलते हैं पीएनएल पे। तो ईयरली बेसिस पर अगर अपन देखें तो पीएनएल के जो ईयरली बेसिस हैं उन पर यहाँ पे 91 लैक्स का यहाँ पे अपने को पॉजिटिव दिख रहा है मार्च 2023 में। उसके पहले 1.70 मतलब 1 करोड़ 70 लैक्स का पॉजिटिव था इनका मार्च 2022 में। तो इस तरीके से इनके सभी यहाँ पे अपने को 1.70 करोड़ का, फिर 91 लैक्स का, तो इस तरीके से इनके लगभग सभी क्वार्टर जो हैं वो पॉजिटिव में ही हैं, सभी ईयर बाय ईयर रिपोर्ट, सभी ईयर बाय ईयर रिपोर्ट्स, क्योंकि यहाँ क्वार्टर अपन ने देखा अभी तो कुछ क्वार्टर लास्ट दो क्वार्टर को छोड़ करके उनके पहले वाले क्वार्टर्स पॉजिटिव में थे। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे अपन कैश फ्लो की बात करें तो माइनस ट्वेंटी सिक्स लैक्स का यहाँ पे नेगेटिव कैश फ्लो है। उसके पहले जो है फिफ्टी टू लैक्स का पॉजिटिव कैश फ्लो था। हाईएस्ट नेगेटिव कैश फ्लो जो आ रहा है वो कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी में है। हाईएस्ट पॉजिटिव कैश फ्लो जो है cash from operating activity four point two one lakhs का है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे देख लेते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न को ईयरली बेसिस पर अगर अपन देखें तो 60.35% प्रमोटर होल्डिंग है और बाकी बची हुई 39.64% की होल्डिंग पब्लिक की है। अगर अपन यहाँ एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखें तो लगातार यहाँ पे होल्डिंग कम भी हुई है। मार्च 2022 में 73.67% था, उसके बाद फिर 67.85% हुआ, फिर 60.35%, तो लगातार कम हो रही है होल्डिंग प्रमोटर की। तो ये कुछ अच्छा साइन नहीं है, बट लेट्स सी. चलिए अब अपन यहाँ पे इनका ओवरऑल परफॉर्मेंस देखते हैं चार्ट पे। चलिए अपन यहाँ पे इनका स्टॉक फटाक से ओपन कर लेते हैं।
अब जैसा कि अपन यहाँ देख सकते हैं 19.98% की रैली हुई थी, जो अभी 56.51 रुपीज़ यहाँ पे करंट प्राइस हो गया है। 56.15 रुपीज़ जो है करंट प्राइस हो चुका है और 9.35 रुपीज़ की रैली एक दिन के अंदर अंदर हुई है। अब चूंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अपने को हाई एक्टिविटी जोन है ये, तो अपन थोड़ा सा इसको संभल करके अपन इसमें डील करें तो अच्छा रहेगा। हम जो है 66.05 के बाद ही कुछ भी व्यू बनाएंगे। 66.05 के बाद अभी तो काफ़ी हाई एक्टिविटी जोन है तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। 66.05 के बाद ही कोई भी व्यू बनाना सही रहेगा। एटलीस्ट जिस तरह का अभी यहाँ पे दिख रहा है। और अगर थोड़ा सा और अगर सेफ्टी रखना चाहें तो 71.45 के बाद, तो हमारा जो है पहला 66.05 के बाद रहेगा और उसके बाद फिर 71.45। चूँकि जो प्राइस है वो कोई इतनी ज़्यादा नहीं है तो अपनी पोजीशन साइजिंग का बहुत ध्यान रखना रहेगा और अपने एसएल और अपने साथ अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी ध्यान रखना है। तो स्टॉप लॉस, पोजीशन साइजिंग और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ में वर्क करने से बहुत ज़्यादा सुविधा होती है और बहुत ज़्यादा रिस्क जो है कम हो जाता है ट्रेड्स में। तो चलिए बस इसमें इतना ही है, फिर नेक्स्ट में मिलते हैं आप लोगों से। ओके।